Bihar में फिर से इंडियन मुजाहिदीन अपना पैर जमाने में लग गया है। आतंकी साजिश में इंडियन मुजाहिदीन के साथ चीन भी शामिल है। गृह मंत्रालय को भेजी गई खुफिया जानकारी के अनुसार नेपाल से लगते सीमावर्ती इलाकों के साथ ही पश्चिम बंगाल के कुछ क्षेत्रों में इंडियन मुजाहिदीन ने इस साल 200 से अधिक स्लीपर सेल सदस्यों को तैयार करने का लक्ष्य रखा है। दरअसल इंडो नेपाल सीमा पर कुछ संदेहास्पद लोगों की गतिविधियों को देखते हुए उनकी सूची एसएसबी ने तैयार की है। मंत्रालय को अवगत करा दिया गया है। ऐसे में लोगों को नेपाल में सक्रिय आईएसआई के एजेंट द्वारा फंडिंग की जा रही है। सीमावर्ती इलाके के जो बेरोजगार और नाबालिग युवक हैं, उन्हें विश्वास में लेकर स्लीपर सेल के मेंबर के रूप में तैयार करने की कार्रवाई की जा रही है। नासमझ युवक इस जाल में फंस जाते हैं और उन्हें बाद में जब हकीकत पता चलती है तब पछताने के अलावा कोई चारा नहीं रहता। आईएसआई के द्वारा कुछ दिनों तक इन युवाओं को हर तरह की सुविधा मुहैया कराई जाती है। पिछले दिनों जोगबनी की इंटीग्रेटेड चेकपोस्ट पर उज्बेकिस्तान की युवतियों ने ही जांच एजेंसी से कई ऐसी जानकारियां साझा की थी, जिससे यह पता चला कि स्लीपर सेल के मेंबर के तौर पर काफ़ी संख्या में अफगानी नागरिक सीमाई इलाकों में सक्रिय हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर रहने और वहां की गरीब लड़कियों से शादी कर लेने के बाद स्लीपर सेल से जुड़े लोग अपनी आईडी भी तैयार करवा ले रहे हैं। कटिहार से फरार हुए आधा दर्जन से अधिक अफगानी नागरिक तमाम कोशिशों के बाद भी आज तक पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ पाए। खुफिया विभाग के अनुसार फरार हुए अफगानी नागरिक आज भी इंडो नेपाल के सीमावर्ती क्षेत्रों में सक्रिय हैं। दरअसल भारत की विरोधी शक्तियां ऐसे लोगों को तैयार करती हैं जो बिल्कुल साधारण दिखते हैं और आम लोगों के बीच एक साथ रहते हैं, लेकिन यह लोग अपने मुखिया के द्वारा बताए रास्ते पर चलते हैं। समय समय पर यह स्लीपर सेल के लोग गुप्त जानकारी अपने आकाओं तक तो पहुंचाते ही हैं, साथ ही सामाजिक समीकरण, जनसंख्या, नाबालिग युवकों की संख्या और गरीब लोगों के अलावा जातीय आधारित जानकारियां भी उन तक पहुंचाते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आम लोगों के साथ घुल मिलकर रहते हैं और इससे कई बार स्थानीय प्रशासन भी चकमा खा जाती है। जिस तरीके से आईएसआई ने नकली भारतीय नोटों को नेपाल में जमा कर रखा है, वैसे में अररिया जिला की पुलिस और एसएसबी के जवान ऑपरेशन करते दिख रहे हैं। उत्तर भारत के क्षेत्रों में नकली नोट भेजने के लिए सीमांचल के इलाकों का उपयोग करते हैं। आईएसआई के अलावा चीन भी भारत विरोधी काम करने वाले संगठन को बढ़ावा देने में लगा हुआ है। ऐसे में भारतीय सुरक्षा एजेंसियां हर वक्त हरकत में रहती है। किसी भी तरह की जानकारी तुरंत गृह मंत्रालय तक भेजी जा रही है और उस पर एक्शन भी होता है। चीन द्वारा नेपाल की जनता और सरकार को विश्वास में लेकर जिस तरीके से भारतीय इलाके से सटे गतिविधियों को अंजाम दिया जाता है, उसका लगातार भारतीय स्तर पर विरोध भी हो रहा है। Bureau report, city post live.